नमस्कार दोस्तों, मैं ashishantil। अक्सर हम लोग ब्याज यानी कि इंटरेस्ट पर पैसा देते भी हैं और लेते भी हैं, और यह भी विचार करते हैं कि हमारा पैसा कब दुगना हो जाएगा, तीन गुना चार गुना कैसे हो जाएगा। इसी मुद्दे पर आज की क्लास लेकर आया हूं, ट्रिक और ट्रेडिशनल दोनों मेथड के हिसाब से। एक बार देखिएगा, कहता है कोई धन साधारण ब्याज यानी कि सिंपल इंटरेस्ट पर तीन साल में दुगना हो जाता है, तो तीन साल लिख दिया, दुगना हो जाता है, दो से एक कम कर दो, एक कम नीचे लिख दो, एक कम, तो वो पैसा साधारण ब्याज पर छह गुना कितने साल में हो जाएगा? कितनी उम्मीद कर रहे हो तुम पैसा कमाने की? छह गुना, छह से एक कम कर दो, एक कम पांच, छह से एक कम और एक गुना कर दो, कैलकुलेशन कर दो, नीचे तो इसको रहने दो ऐसी, तो पांच दिया पंद्रह, तो जनाब पंद्रह साल में आपका पैसा छह गुना हो जाएगा, छह गुना पंद्रह साल में। इतना करना था। लोग क्या करते हैं ट्रेडिशनल मेथड, और कई तो बिल्कुल ही बहुत ही पुराने मेथड यूज करते हैं कि भैया आज मैंने पैसा दिया, आज किसी को एक रुपया, तीन साल में दुगना हो जाएगा, तो मतलब तीन साल में मेरा दुगना पैसा हो जाएगा, मेरा दो रुपया हो जाएगा। एक रुपया दिया था, दुगना हो गया, दो रुपये हो गया। ये साल कितने साल का गैप है? तीन तीन साल का। ये कितना रुपया बढ़ गया? एक रुपया बढ़ गया। तो अगले तीन साल में यानी कि छह साल में ये और एक रुपया बढ़ जाएगा, ये तीन रुपये हो जाएगा। फिर अगले तीन साल में नौ साल में ये चार रुपये हो जाएगा। फिर अगले तीन साल में ये बारह रुपये हो जाएगा, ये पांच रुपये हो जाएगा। फिर अगले तीन साल में ये प-, पंद्रह साल हो जाएगा और वहां पर हो जाएगा हमारा छह रुपया, यानी कि पंद्रह साल में छह गुना, पंद्रह साल में छह गुना। लेकिन ऐसा करना क्यों है? नहीं करना ना ऐसा। तो क्या करना है आपको? सिंपल बात करना है। चार साल लिख दो चार, तीन गुना हो जाता है सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज पर, एक कम कर दो और उसको नीचे लिख दो दो, तीन से कम दो गुना। कितने गुना की उम्मीद कर रहे हो आप लोग? ग्यारह, ग्यारह से एक कम कर दो दस, तो ये काटोगे दो, दस दूनी बीस, तो बीस साल में आपका पैसा ग्यारह गुना हो जाएगा। कर लो ट्रेडिशनल तरीका। नहीं करना भाई, नहीं करना। पांच सालों में पांच, चार गुना हो जाता है, चार से एक कम तीन, तो तेरह गुना कब हो जाएगा? तेरह से ये हो जाएगा बारह, तो ये करूंगा तो चार, तीन चौके बारह और ये पांच चौके बीस, बीस सालों में आपका पैसा तेरह गुना हो जाएगा। ट्रेडिशनल तरीका गए भैया, पेपर में काम नहीं आएगा वो। इधर देखिए, पांच सालों में सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज में आपका पैसा दस गुना हो जाता है, तो पांच लिखा, दस से कम कर दो कितना? नौ, नीचे लिख दो। कितनी उम्मीद कितनी कर रहे हो? उम्मीद छियालीस गुना, छियालीस से एक कम कर दो पैंतालीस, पैंतालीस तो नौ, नौ पंजे पैंतालीस, ये हो गया आपका पच्चीस। तो पच्चीस साल में आपका पैसा छियालीस छियालीस गुणा हो जाएगा पच्चीस साल में, छियालीस गुणा। एक रुपया लगाओगे तो इतना रुपया मिलेगा आपको, कितना? छियालीस। सौ रुपये लिया लगाओगे तो छियालीस सौ रुपया मिलेगा आप लोगों को। उम्मीद करता हूं यह बात समझ में आई होगी और यह क्वेश्चन को आप लोग खुद कर पाओगे। मैंने कहा है और आप जानते भी हो कि ऐसे ही और तरीके लेकर मैं आऊंगा, मैं फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।